आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं generic medicine और branded medicine के बारे में। ये दोनों medicine क्या होती है और क्या हम generic medicine खुद से यूज़ कर सकते हैं। अगर ये डॉक्टर branded medicine दिया है तो उसकी यहाँ पे generic हम खुद से लेकर यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि branded medicine क्या होती है। तो कोई भी medicine लॉन्च होता है तो उसका पेटेंट एक होता है गवर्नमेंट के साथ। तो पेटेंट में रहता है कि आने वाले पंद्रह या बीस साल तक के वो कंपनी के अलावा जो कंपनी ने उसे लॉन्च किया है, दूसरा कोई उसे नहीं बना सकती है। तो इस तरह का कुछ पेटेंट होते हैं। अब जैसे उसका पेटेंट ख़त्म हो जाए, जैसे कि पंद्रह से बीस साल का जो पेटेंट रहता है, जो गवर्नमेंट के साथ बनाए रहते हैं तो पेटेंट उसका ख़त्म हो जाएगा तो दूसरी भी कंपनी वो medicine बना, बनाएगी। तो ये जो दूसरी कंपनी बनाएगी तो generic के नाम से हो जाएगा। और ये नहीं कि वो कुछ अलग बनाएगी, वो जो branded medicine है, जैसे कि उसने अमोक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लेवुलैनेट लिया है तो ये भी वही लेगी। जितना मिलीग्राम में लिया तो वही सेम रहेगा, एज इट इज़ रहेगा। बस ये रहेगा कि इसका जो पेटेंट था वो एक्सपायर हो गया तो इसके लिए वो दूसरी कंपनी बना रही है। और इसका branded medicine का cost इतना High क्यों होता है, इसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि कोई medicine लॉन्च होती है तो उसका एडवर्टाइजमेंट होता है, एडवर्टाइजमेंट डायरेक्ट टीवी पे नहीं होता है, इसका ये अलग मार्केटिंग होता है। जैसे कि एमआर आएगा, एमआर डॉक्टर के साथ टाई अप करेगा, डॉक्टर को ऑफ़र देगा, गिफ्ट वगैरह देगा और उसको चेक वगैरह देगा कि हाँ आप मेरी medicine ये एरिया में इतना निकाल देंगे तो आपको इतना मिलेगा। तो इस तरह का कुछ डॉक्टर के साथ टाई अप होता है, तो डॉक्टर वो वो ब्रांड medicine प्रिस्क्राइब करता है। तो हर एमआर को टारगेट दिया जाता है कि ये medicine आपके एरिया में इतना निकालनी है, तो उतना उसको निकाल के देना है। अगर जो नहीं निकालेंगे तो फिर उसको आगे से प्रेशर आएगा। तो इस तरह से रहता है कि कोई भी medicine वगैरह branded रहती है तो पहले लॉन्च होता है, फिर उसके बाद उसका मार्केटिंग करते हैं एमआर के थ्रू और उसको डॉक्टर के थ्रू प्रिस्क्राइब करवाते हैं ज़बरदस्ती। अगर जो कोई पेशेंट को यानी गैस बनना हल्की सी, तो उसको दस रुपये, तीस रुपये या पैंतीस रुपये की medicine से काम हो जाने वाला है, लेकिन डॉक्टर उसको दो सौ की medicine लिखेंगे branded, क्योंकि उसको भी, डॉक्टर को भी पैसा चाहिए और उसको जो प्रेशर रहता है ऊपर से कि हाँ अब मेरी medicine इतना निकाल दो अपने एरिया में, तो निकाल के देना है। अगर वो नहीं निकालेगा तो फिर उसको चेक नहीं मिलेगा जो एमआर की तरफ से मिलने वाला है। तो इस तरह से डॉक्टर भी टाई अप करके ज़बरदस्ती branded medicine लिखते हैं। इसके अलावा डॉक्टर कुछ मोनोपोली आइटम लिखेगा। मोनोपोली आइटम होता है जो सेटिंग वाला आइटम रहता है, जो छोटी छोटी कंपनी रहती है तो डायरेक्ट बड़े स्तर पर मार्केटिंग नहीं कर पाती, तो सीधा क्या करता है, कोई एक दो डॉक्टर को टारगेट करते हैं और वो डॉक्टर को वो माल सप्लाई करवाता है एमआर के थ्रू। और वहाँ से अगर जो medicine जो लिख दिया मोनोपोली वाला आइटम, तो आप कहीं भी घूम जाएंगे तो आपको नहीं मिलने वाला। तो वो सब एक ही जगह पे अवेलेबल रहता है, उस तरह से उन लोग का एक टाई अप रहता है कि यहाँ पे ही अवेलेबल कराना है ये medicine और दूसरी जगह पे नहीं कराना है। तो डॉक्टर इस तरह से वो मोनोपोली आइटम लिख देता है और पेशेंट भटकते रहता है इधर उधर के हाँ हमको कहीं मिल जाए, और कहीं नहीं मिलता तो पेशेंट को ऐसा फील होता है कि डॉक्टर साहब ने ऐसी दवा लिखी है कि हमको कहीं मिल ही नहीं रही, इतनी बड़ी दवा है। तो वो सब कुछ नहीं रहता, सब ये दिमाग से खेले जाते हैं पेशेंट के कि हाँ इसको कैसे भटकाया जाए। ऐसा नहीं कि जो दवाई नहीं मिल रही तो बहुत बड़ी दवा हो सकती है, वो भी दवा एक नॉर्मल ही है, जो आपको मिल गई वो भी एक नॉर्मल ही है, कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसा डॉक्टर जानबूझकर पेशेंट के साथ खिलवाड़ करता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आपको अगर जो डॉक्टर चाहे तो पेशेंट का इलाज जो भी उसकी दवाई का cost पंद्रह सौ हो रहा है तो चाहे डॉक्टर तो उसको तीन सौ में भी ला सकता है, और डॉक्टर के ऊपर होता है, लेकिन डॉक्टर ऐसा नहीं करेगा क्योंकि डॉक्टर का काम ही है पेशेंट को लूटना। बहुत से डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लिखा रहता है कि generic वैलिड है, आप दे सकते हैं इनको generic, लेकिन बहुत से डॉक्टर को आप generic देंगे तो पेशेंट को भगा देगा, बोलेगा कि मैंने जो लिखा है मुझे वही चाहिए। तो इस तरह से काम करते हैं सब। कभी-कभी होता है कि सोडियम और पोटेशियम का भी मात्रा कम ज़्यादा हो जाता है तो उसकी वजह से दिक्कत होती है। कोई generic ले रहे हैं तो उसमें सोडियम कम हो जाएगा या पोटेशियम कम हो जाएगा, जो branded medicine के साथ मिला हुआ रहता है। तो किसी में मान लो ब्रांडेड में पंद्रह मिलीग्राम सोडियम मिला हुआ है तो उसका आप generic ले रहे हैं तो उसमें आपको twelve point five milligram sodium मिला रहेगा, तो उसकी वजह से भी कभी-कभी बॉडी में इफेक्ट आ जाता है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना है इस पर। अगर जो आपको branded medicine कोई भी लिखा है तो उसका आप बेझिझक generic यूज़ कर सकते हैं। और ये होना चाहिए कि वो generic medicine जो आप यूज़ कर रहे हैं वो अच्छी ब्रांड का होना चाहिए, जैसे कि सिप्ला का होना चाहिए, एबॉट का होना चाहिए, रैनबैक्सी का होना चाहिए। इसके अलावा जो और भी कंपनी है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी जो generic बनाती है, ये अल्केम वगैरह, तो ये सब का होना चाहिए। तो ये सब का आपको मिले तो आप बिंदास यूज़ कर सकते हैं। इसका इफ़ेक्ट भी बहुत ही अच्छा रहता है, जैसे कि कोई पेन किलर वगैरह अल्केम का आता है वो भी बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट देता है। इसके अलावा सिप्ला का जो आता है, जो डायबिटीज़ का है medicine, सिप्ला का बहुत से ऐसा medicine है, सिप्ला तो बहुत ज़्यादा generic बनाती है, तो आपको ऑलमोस्ट जितनी भी medicine है उस सब का generic मिल जाएगा। डायबिटीज़ का, हाइपरटेंशन का, ये इसके अलावा पेन किलर, आर्थराइटिस वगैरह, ये सब में जितनी जो medicine आती है तो सबका generic मिल सकता है। branded medicine जैसे कि आप नोकोजिया एम आर लेंगे तो आपको 200 के ऊपर पड़ेगा, लेकिन वही आप generic में जाके लेंगे तो आपको 40 से 45 रुपये में मिल जाएगा। इसके अलावा जैसे कि आप पेंट पेंटॉप डी या pan d वगैरह लेंगे, pan d लेंगे तो 200 के ऊपर है कुछ, लेकिन इसका आप generic लेंगे वही सब्सटीट्यूट में तो आपको चौंतीस या पैंतीस रुपये में मिल जाएगा। इसके अलावा बहुत सी medicine है, जैसे कि कफ सिरप है, तो कफ सिरप आपको जो branded है सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये, एक सौ तीस रुपये में रहेगा, उसका आप generic लेंगे तो पैंतीस से चालीस रुपये में मिल जाएगा। और इसमें कुछ भी नहीं रहता है, जहाँ पे जो branded medicine होती है तो वहीं पे, जहाँ पे मैन्युफैक्चर होता है वहीं पे generic भी मैन्युफैक्चर होता है। जैसे कि branded medicine शेलकल वगैरह अक्यूम मैन्युफैक्चर करता है, तो generic medicine जो आती है वो भी अक्यूम ही बनाती है, तो मैन्युफैक्चरिंग का भी ज़्यादा difference नहीं होता है। कोई कोई ऐसा भी बोलते हैं कि जो generic medicine में सामान यूज़ किया गया है, जो मटेरियल, वो थर्ड ग्रेड वाला रहता है, तो ये कहाँ तक सही है वो तो कंपनी इसका खुलासा करेगी।
तो ये तो अब हम लोग को पता नहीं है, कंपनी बताएगी कि ये बात सही है या गलत, क्योंकि जो कंपनी में काम करते हैं बहुत बार तो उन लोग भी ऐसे ही बोलते हैं कि ये generic medicine में जो मटेरियल यूज़ किया जाता है वो थोड़ा लो ग्रेड का रहता है, लेकिन इसका खुलासा कंपनी को खुद ही करना चाहिए, क्योंकि ये भी बात मार्केट में बहुत ज़्यादा लोग ऐसा बोलते हैं। लेकिन जहाँ तक देखा जाए इफ़ेक्ट का तो almost ninety percent, ninety five percent effect branded medicine की तरह सेम ही होता है। लेकिन अगर जो आप generic medicine जो सिक्सटी अबव है, यानी साठ साल से ऊपर की लेडीज़ वगैरह है या जेंट्स है, तो उनको डायरेक्ट generic ना दो, उनको पहले आप डॉक्टर से सर्टिफाई करा लो, वेरीफाई करके ही दो, क्योंकि उनको कुछ दिक्कत हो जाती है। और कई बार ऐसा दिक्कत हो हो गया है बहुत से पेशेंट को कि branded medicine का सब्सटीट्यूट generic दिए हैं, लेकिन उनको थोड़ा सा साइड इफ़ेक्ट हो गया और उनको हॉस्पिटलाइज हॉस्पिटलाइज दोबारा करना पड़ा है। तो इस तरह की दिक्कत होती है। तो जो उम्र दराज लोग हैं तो उनको आप डॉक्टर से वेरीफाई करके ही generic दो, उनके उनको खुद से generic medicine ना दो। बाकी जो अडल्ट है, जो लेस देन फिफ्टी है और अबव एटीन है, तो उनको आप बिंदास दे सकते हैं। अगर ये आपको चाहिए कि आपको वो generic medicine मिल जाए तो आप पहली बात जो डॉक्टर के पास जा रहे हैं इलाज कराने, डॉक्टर को बोलो कि सर हमें इसका generic सब्सटीट्यूट है तो वो लिख दीजिए। तो generic medicine का डॉक्टर को भी पता नहीं रहता तो वो लिख नहीं सकते हैं, वो प्रिस्क्रिप्शन पे नीचे लिख देंगे कि सब्सटीट्यूट आप generic में दे सकते हैं। तो generic medicine का डॉक्टर को भी पता क्यों नहीं होता है, क्योंकि उसका एम आर नहीं होता है, एडवर्टाइजमेंट नहीं होता है। तो इस तरह से एम आर वगैरह नहीं आते generic medicine का, तो डॉक्टर को पता नहीं रहता है कि इसका अवेलेबल है कि नहीं है मार्केट में। तो आप केमिस्ट वाले को सीधा बोलेंगे कि इसका हमको generic medicine दे दो, तो देंगे तो उसको लेके बिंदास यूज़ कर सकते हैं। आपका कॉस्ट भी कम हो जाएगा और इफ़ेक्ट भी सेम रहेगा। और बहुत सी ऐसी दवा जैसे कि डायबिटीज़ का, ब्लड प्रेशर का कंटिन्यू medicine खाना पड़ता है, तो उसमें आप branded medicine लेंगे तो महीने में पंद्रह हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार का बिल बनेगा। लेकिन उसी का आप generic लेंगे तो आपको चार सौ या साढ़े चार सौ या पाँच सौ तक के आपको बिल जाएगा। या generic भी ले सकते हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री जन औषधि योजना है, यहाँ से भी ले सकते हैं। तो आपको medicine सही मिलेगी। गवर्नमेंट भी तो बेवकूफ़ नहीं है ना जो, जो आपको सस्ते में medicine प्रोवाइड कर रही है। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना हर एरिया में अभी अक्सर ऑलमोस्ट बहुत से एरिया को कवर कर लिया, अवेलेबल रहता है। अगर जब आपके एरिया में जन generic का स्टोर नहीं है तो आप प्रधानमंत्री जन औषधि योजना से वहाँ से जाके medicine ले सकते हैं। वहाँ का भी medicine आपको सस्ता रहेगा, वहाँ का भी इफ़ेक्ट सेम ही रहता है। इसके अलावा आपके एरिया में जो केमिस्ट शॉप वाले हैं तो उनको बोलेंगे कि हमको ये generic में ही दे दो और आपका जो generic का बनता है वही लो, पर एम आर पी के हिसाब से ना लो, तो वो भी ऐसा कर सकते हैं। तो इस तरह से आप generic medicine लेके यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।